नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको HDFC और इससे जुड़ी नई खबर के बारे में बताने वाला हूं, जिसकी वजह से शेयर पे काफी असर पड़ा है और आगे भी पड़ेगा। तो चलिए इस पूरे मामले को आसान भाषा में जानते हैं। बीते कुछ दिनों से HDFC और HDFC bank के मर्जर से जुड़ी लगातार खबरें आ रही है। इसी बीच 20 जून 2023 को कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया ने HDFC life insurance और HDFC Ergo general insurance company में HDFC को और शेयर खरीदने की अनुमति दे दी है। इस मंजूरी को होते ही HDFC bank और HDFC के मर्जर का रास्ता और साफ होता हुआ दिख रहा है। साल 2023 के अक्टूबर तिमाही में यह मर्जर होने की संभावना जताई जा सकती है। आपको बता दूं कि इससे पहले आरबीआई ने दोनों कंपनियों ने 50 प्रतिशत से अधिक शेयर खरीदारी की मंजूरी दी थी। सीसीआई के मुताबिक इस मर्जर के बाद दोनों इंश्योरेंस कंपनी का 50 प्रतिशत शेयर HDFC अपने पास रखेगी। वैसे आपको बता दूं कि HDFC bank और HDFC के मर्जर को भारत का सबसे बड़ा कॉर्पोरेट ट्रांजैक्शन के रूप में देखा जा रहा है। आज HDFC bank का शेयर शून्य दशमलव शून्य एक प्रतिशत की कमी के साथ एक हजार छह सौ तैंतालीस रुपये और पचास पैसे पर ट्रेड कर रहा है। इस बीच शेयर का 52 वीक हाई प्राइस एक हजार सात सौ चौंतीस रुपये और पैंतालीस पैसे और लो प्राइस एक हजार दो सौ चौरानवे रुपये और पंद्रह पैसे रहा है। वहीं पे शेयर ने बीते एक साल में बाईस दशमलव सात आठ प्रतिशत का रिटर्न दिया है और एक मंथ में शेयर ने एक दशमलव छह आठ प्रतिशत का रिटर्न दिया है। शेयर की experts rating buying 89 percent, holding 8 प्रतिशत, सेलिंग 3 प्रतिशत। शेयर की मार्केट कैप नौ लाख उन्नीस हजार सत्तानवे करोड़ रुपए पर R O A ratio 17.14 percent, P A ratio 19.98। Share की top holding foreign institutions holding 32.22 percent, promoters holding 25.59 percent, mutual fund holding 18.47 percent, retailers holding 15.65 percent. दूसरा शेयर HDFC life insurance में आज बुधवार को शेयर एक दशमलव आठ नौ प्रतिशत की कमी के साथ छह सौ छब्बीस दशमलव नौ शून्य रुपये पर ट्रेड कर रहा है। इस बीच शेयर का 52 वीक हाई प्राइस छह सौ उनसठ रुपये और पचानवे पैसे और लो प्राइस चार सौ सत्तावन रुपये और अस्सी पैसे है। वहीं पे शेयर ने बीते एक साल में बारह दशमलव तीन दो प्रतिशत का रिटर्न दिया है और एक मंथ में शेयर ने ग्यारह दशमलव दो सात प्रतिशत का रिटर्न दिया है। शेयर की experts rating buying 74 percent, holding 13 percent, selling 13 percent. Share की मार्केट कैप एक लाख सैंतीस हजार तीन सौ तीस करोड़ रुपए पर R O A ratio 9.57 percent, P A ratio 99.22। Share की top holding promoters holding 50.31 percent, foreign institutions holding 29.84 percent, retailers holding 13.86 percent, mutual fund holding 4.09 percent. Stock market से रिलेटेड वीडियो सबसे पहले देखने के लिए प्लीज सब्सक्राइब करें।